Hello everyone, welcome you all in the next lecture of automobile engineering. As you know कि हम टाइप्स ऑफ क्लच को डिस्कस कर रहे थे और ये हमारा पार्ट थ्री है। तो जो भी क्लच यहाँ पे बचा हुआ है, बेसिकली हाइड्रोलिक, वैक्यूम, इलेक्ट्रिकल, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे वन बाय वन। और इसी के साथ हमारा जो ऑटोमोबाइल का पोर्शन है उसका मैक्सिमम पार्ट यहाँ पे खत्म हो जाता है। आपका कुछ पोर्शन बचे हुए हैं जो कि बहुत छोटे हैं, जैसे आपकी मैनुअल स्टीयरिंग और पावर स्टीयरिंग में डिफरेंस क्या है, व्हीकल का रिपेयरिंग या मेंटेनेंस से रिलेटेड कुछ चीज़ें बची हुई हैं, ब्रेक से रिलेटेड बची हुई है। ब्रेक और इलेक्ट्रिकल सिस्टम को ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है, बट हाँ बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं किया है, वहाँ पे उनका टाइप डिस्कस नहीं किया है, तो उतना ज़्यादा डिटेल में आपसे पूछा भी नहीं जाता है। जितना पूछा जाता है वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर लिया है। और यहाँ पे जो क्लच बचे हुए हैं जैसे हाइड्रोलिक, वैक्यूम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और ओवर रनिंग क्लच, तो इन सभी को हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। इनका भी बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन नहीं होगा, केवल हम प्रिंसिपल, इनका वर्किंग प्रिंसिपल, एडवांटेज, डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन को डिस्कस करेंगे, जिससे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को।
Before starting the lecture, this is the humble request to all of you, follow Manu Academy on the different platform. अगर आपको इन लेक्चर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप Manu Academy को Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। आपको सर्च करना है at the rate Manu Academy. आप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इस पे मैं डेली एम सी क्यू भी डालता हूँ। आप Manu Academy को इंस्टाग्राम और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरे ट्विटर और इंस्टाग्राम के आईडी को फॉलो कर सकते हैं। आप ट्विटर पे हो तो आपको सर्च करना है at the rate Mandhata zero seven और सेम आईडी आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम पे। आप मुझसे यहाँ पे पर्सनली जुड़ सकते हैं। Let start the lecture.
और जो हमारे आज के लेक्चर का फर्स्ट पॉइंट है that is hydraulic clutch. इससे पहले भी मैंने इसके बारे में आप लोगों को बताया था कि जो अभी क्लच हम डिस्कस करने वाले हैं, चाहे वो हाइड्रोलिक हो, चाहे वैक्यूम हो, चाहे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हो, ये जितने भी क्लच हैं इसमें जो हम एक्सियल फोर्स लगाते हैं यहाँ पे प्रेशर प्लेट को इंगेज करने के लिए, ये फोर्स लगाने का जो वे होता है केवल वही चेंज होता है, उसी का जो प्रिंसिपल होता है वो चेंज होता है। हमने ऐसा क्यों किया? क्योंकि इससे पहले जो भी क्लचेस थे ना, वहां पे जो हम फोर्स लगाते थे वो लगाते थे थ्रू मैकेनिकल लिंकेज, कि आप यहाँ से इसको प्रेस करो, ये यहाँ से एक मैकेनिकल लिंकेज लिंक जाएगा जो इसको प्रेस करेगा और ये इंगेज या डिसएंगेज होगी। प्रेस करेंगे तो डिसएंगेज हो जाएगी, जब इसको हम छोड़ेंगे तो ये इंगेज हो जाएगी। तो ये एक मैकेनिकल प्रोसेस हुआ करता था, एक मैकेनिकल लिंकेज हुआ करता था। ये भी एक मैकेनिकल लिंकेज है बट फ्लूइड टाइप का है, ठीक है। तो जो प्योर मैकेनिकल लिंकेज होते हैं उसमें प्रॉब्लम क्या होता है, उनका रिस्पॉन्स सिस्टम खराब होता है, वो बहुत जल्दी रिस्पॉन्स नहीं करते हैं और एनर्जी लॉसेस काफी वहां पे ज्यादा होता है। जितना पावर आप यहाँ पे लगाओगे वो सारा पावर यहाँ पे ट्रांसफर नहीं होगा। तो हमारे ड्राइविंग को थोड़ा थोड़ा सा स्मूथ करने के लिए और हमारे जो क्लच का ऑपरेशन है उसको थोड़ा सा स्मूथ करने के लिए, सॉफ्टन करने के लिए कि हम कम पावर यहाँ पे लगाएं और वो मैक्सिमम पावर यहाँ पे मल्टीप्लाई होकर ट्रांसफर हो जाए। तो जैसे कि ये फ्लूइड क्लच है, इसमें पावर मल्टीप्लाई कैसे होता है, आपने पास्कल लॉ पढ़े होंगे।
पास्कल लॉ के हिसाब से जितना फोर्स आप यहाँ पे लगाते हो, फ्लूइड कोई भी फोर्स को ऑब्जॉर्ब नहीं करता है अगर वो इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है तो। तो डेफिनेटली ये इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड ही है क्योंकि सारे लिक्विड हैं, मोस्टली जो लिक्विड होते हैं इनकम्प्रेसिबल होते हैं, गैसेस क्या होती हैं, कंप्रेसिबल फ्लूइड होती हैं। तो यहाँ पे बेसिकली ब्रेक्स में भी ये यूज किया जाता है। तो यहाँ का जो cylinder होता है थोड़ी बड़ी साइज का होता है, यहाँ का cylinder छोटी साइज का होता है। तो basically force equal to होता क्या है, प्रेशर इनटू एरिया। और जब यहाँ पे छोटी एरिया के cylinder का हम यूज करते हैं, छोटी एरिया का cylinder, तो प्रेशर क्या हो जाता है, मैग्नीफाई हो जाता है, मतलब प्रेशर ज़्यादा लगता है। तो इस तरीके से इस प्रिंसिपल पे छोटा प्रेशर अप्लाई करके हम ज़्यादा अमाउंट में वर्क आउटपुट ले पाते हैं या फिर फोर्स अप्लाई कर पाते हैं किसी पर्टिकुलर एरिया पे जो इसको बेसिकली ऑपरेट करता है। तो यहाँ पे होता क्या क्या है, एक ऑयल reservoir होता है जिसमें फ्लूइड भरा गया रहता है, इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड। एक पंप होता है, बेसिकली ये इंजन से ऑपरेट होता है हमारे। तो कभी कभी आपसे ये भी पूछता है कि जो पंप यूज होता है उसको ऑपरेट कौन करता है, तो ये आपको ध्यान रखना और इसके कंपोनेंट्स भी आपको ध्यान रखने, इसके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये जो पंप होता है ये क्या करेगा, इसको प्रेशराइज करेगा, फ्लूइड को प्रेशराइज करेगा। यहाँ पे एक्यूमुलेटर लगा होता है, तो एक्यूमुलेटर बेसिकली वो डिवाइस होता है जो प्रेशराइज फ्लूइड को एक्यूमुलेट करता है, मतलब स्टोर करता है। तो सिंपल ये भी एक reservoir ही है, बट एक सिंपल reservoir नहीं है, एक प्रेशराइज फ्लूइड को ये क्या करता है, यहाँ पे रिजर्व करता है। और ये एक कंट्रोल वाल्व से कनेक्टेड होता है और कंट्रोल वाल्व जो हमारी गियर लीवर है उससे कनेक्टेड होता है और गियर लीवर को ड्राइवर कंट्रोल करता है। तो अब यहीं से पूरा फंडा स्टार्ट होता है, ये सारे प्रोसेस होते हैं। अभी जो कंट्रोल वाल्व है इसको ड्राइवर अपने हिसाब से कंट्रोल, मतलब इसको एंगेज और डिसएंगेज करता है। कैसे, जब हम गियर को एंगेज और डिसएंगेज करते हैं उसी हिसाब से ये ऑपरेट होता रहता है। तो जब इसको एंगेज करना होता है तो ये क्या करता है, यहाँ से प्रेशर सप्लाई कर देता है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे प्रेशराइज फ्लूइड है और ये पिस्टन को मूव कराता है और ये हमारा क्लच वाला पोर्शन है, तो ये प्रेशर प्लेट पे प्रेशर अप्लाई करते हैं या फोर्स इंजेक्ट करते हैं और हमारा प्रेशर प्लेट इंगेज हो जाती है हमारे क्लच प्लेट से, क्लच प्लेट हमारी फ्लाईव्हील से इंगेज हो जाती है और जो पावर ट्रांसमिशन होता है वो शुरू हो जाता है। तो ये एक पूरा प्रोसेस होता है। जैसे ये इधर को हटेगा, मतलब हमने प्रेशर सप्लाई क्लोज कर दिया, जैसे ये इधर को हटेगा ये डिसएंगेज हो जाएगा जब हम गियर चेंज करेंगे। तो ये पूरा इसका एक वर्किंग प्रोसेस होता है। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसके कंपोनेंट से रिलेटेड पूछा जा सकता है। ये जैसे मैंने आपको बताया पंप क्या होता है, इसकी वर्किंग, एक्यूमुलेटर की वर्किंग, इस टाइप की चीजें पूछी जा सकती हैं। बेसिकली ये कनेक्टेड कैसे होता है लीवर से, तो कंट्रोल वाल्व से होता है। Control valve basically gear lever से कनेक्टेड होता है और जिसको ड्राइवर ऑपरेट करता है। तो ये पूरा एक प्रोसेसिंग हो गई, आपका वर्किंग प्रिंसिपल हो गया आपके जो hydraulic clutch होता है उसका। कुछ भी नहीं है, बाकी सारी चीजें सेम होती है, बस जो फोर्स सप्लाई सिस्टम है उसको हमने चेंज कर दिया है। क्यों चेंज किया मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि थोड़ा सा यहाँ पे परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाती है, ड्राइवर को स्ट्रेन कम आता है, कम पावर लगा के वो वर्क प्रोड्यूस कर सकता है, सेम वर्क।
यहाँ पे जो चीजें मैंने आपको बताया है वही सारी चीजें वन बाय वन करके मैंने मेंशन कर दिया है फॉर your document, तो आप इसको बाद में पढ़ लेना। अब इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या होता है, जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि जो मैकेनिकल लिंकेज होते हैं उनमें पावर लॉस ज़्यादा होता है, उनका रिस्पॉन्स सिस्टम अच्छा नहीं होता है। जो फ्लूइड या इस टाइप के लिंकेज होते हैं, वैक्यूम से जो कनेक्टेड लिंकेज होते हैं, उनका रिस्पॉन्स टाइम अच्छा होता है और वहाँ पे प्रेशर को हम मैग्नीफाई भी कर पाते हैं टू चेंज the area. जो हाइड्रोलिक क्लचेज होते हैं इनका मेंटेनेंस ईजी होता है। इन शॉर्ट मैकेनिकल लिंकेज क्या होते हैं, जो मैकेनिकल डिवाइस होते हैं उनके वियर टीयर होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा कम होता है। बस कुछ इसके डिसएडवांटेज भी हैं, जैसे लीकेज के चांसेज होते हैं, यहाँ पे जो कंपोनेंट्स होते हैं वो थोड़े कॉस्टली होते हैं। ये सेल्फ एडजस्ट नेचर का होता है, एडजस्ट कर लेता है जब भी क्लच को क्लच प्लेट को एंगेज और डिसएंगेज करना होता है। परफॉर्मेंस अच्छी होती है, स्मूथ ऑपरेशन होता है। अब इसका डिसएडवांटेज क्या होता है, हाई कॉस्ट होती है, फ्लूइड आपको रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा क्योंकि लीकेज के चांसेज होते हैं, तो ये सारी इसकी डिसएडवांटेज होती है। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है Vacuum clutch. Vacuum clutch ही बहुत हद तक सिमिलर होता है हमारे फ्लूइड क्लच से, दोनों में बस डिफरेंस क्या होता है कि वहां पे एज अ फोर्स हम फ्लूइड फ्लोर्स या फ्लूइड प्रेशर को यूज कर रहे थे, यहाँ पे हम वैक्यूम को यूज करते हैं। तो वैक्यूम भी एक तरह का प्रेशर डिफरेंस ही क्रिएट करता है। कहीं पे वैक्यूम है, बाहर क्या होगा आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, तो वहां पे प्रेशर डिफरेंस होगा जिसकी वजह से फोर्स लगेगा। तो सिमिलर फंडा यहाँ पे यूज किया जाता है। ये सारे आपके कंपोनेंट्स दिख रहे होंगे। ये एक वैक्यूम cylinder होता है, एक वेंट पाइप होती है जो बेसिकली जब हमको रिक्वायर्ड होता है तो इसको बंद कर देते हैं, जब रिक्वायर्ड नहीं होता है, जब हमको प्रेशर अप्लाई करना होता है तो इसको क्लोजअप कर देते हैं। एक हमारा रिटर्न नॉन रिटर्न वॉल्व होता है, मतलब ये क्या होगा, एक ही डायरेक्शन में फ्लो को अलाउ करता है, दूसरे डायरेक्शन में फ्लो को अलाउ नहीं करता है। बेसिकली यहाँ पे जो वैक्यूम का हम यूज करते हैं वो हमारा जो इंजन का इनलेट मैनिफोल्ड होता है वहां से वैक्यूम को हम यहाँ पे इंसर्ट कर लेते हैं। जब ये वैक्यूम यहाँ पे आ जाता है तो ये वॉल्व क्या हो जाती है, क्लोज हो जाती है, क्योंकि यूनिडायरेक्शनल है। जैसे ये क्लोज होती है यहाँ पे वैक्यूम रहता है, और जिस वैक्यूम को हम जैसे कि फ्लूइड को यूटिलाइज कर रहे थे एक्यूमुलेटर से, वहां पे भी एक प्रेशर था, यहाँ पे वैक्यूम का प्रेशर है, तो यहाँ पे वैक्यूम का प्रेशर हम अप्लाई करते हैं। अगर आपको ये सारी चीजें समझ में नहीं आ रही कि किस तरीके से क्रिएट होता है, तो सिंपल आप कभी सिरिंज लेके और इसकी जो निप होती है, सिरिंज की निप को यहाँ पे बंद कर देना आप, और इधर से आप इसको जो cylinder होता है, पिस्टन होता है, पिस्टन रेंज में, इसको पीछे साइड खींचना, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट हो रहा है और ये एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करेगा जिसकी वजह से ये सिरिंज को इस साइड खींचना चाहता है। तो सेम प्रोसेस यहाँ पे भी होता है। अब यहाँ पे एक सोलेनॉइड वॉल्व होता है। सोलेनॉइड वॉल्व क्या होता है, क्यों इसका यूज करते हैं, एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस होता है ये। बेसिकली ये प्रेशर को रेगुलेट करने के लिए, वैक्यूम प्रेशर को, वैक्यूम को रेगुलेट करने के लिए हम यूज करते हैं। अकॉर्डिंग टू the requirement हम वैक्यूम को यहाँ पे सप्लाई करते हैं जो हमारे इनलेट मैनिफोल्ड से आया हुआ है बेसिकली। और ये जो सोलेनॉइड वॉल्व होता है इसको हम ऑपरेट करते हैं switch in the gear lever, क्योंकि जब आपको गियर चेंज करना है जब आपको गियर चेंज करना है उस टाइम पे डिसएंगेजमेंट चाहिए, तो उस टाइम पे आपको क्या करना होता है, इस वॉल्व को ऑपरेट करना होता है ताकि हमारा जो सिस्टम है वो डिसएंगेज हो पाए क्लच। तो सिमिलर फंक्शन में ये भी वर्क करता है, बस यहाँ पे एक सोलेनॉइड वाल्व एक्स्ट्रा है, इसको हम बैटरी से पावर करते हैं और यहाँ पे जो स्विच लगा होता है इसको एक्टिवेट करना है कि नहीं करना है, इसके लिए हमारे गियर सिस्टम से ये कनेक्टेड होता है। जब हम गियर चेंज करते हैं एक्टिवेट हो जाता है, जब गियर चेंज नहीं करते हैं तो ऑलरेडी प्रेशर बिल्ड रहता है और ये इंगेज रहता है। तो this is the process. तो आपको यहाँ पे क्या याद करना है, अगेन आपको कितने कंपोनेंट्स यहाँ पे यूज होते हैं ये सारे कंपोनेंट्स आपको याद रखना है। बहुत बार इस कंपोनेंट से रिलेटेड चीजें आपसे पूछी जाती हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है ये कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड चीजें हैं, जो चीजें मैंने आपको बताई वही सारी चीजें यहाँ पे मेंशन किया हुआ है मैंने। तो यहाँ पे अब डिस्कस करेंगे हम इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज को। तो परफॉर्मेंस इसकी भी अच्छी होती है, ये भी स्मूथ होता है क्योंकि ये भी एक तरह का जो फ्लूइड का प्रिंसिपल होता है वही फॉलो करता है। मिनिमम फोर्स भी यहाँ पे आपको लगाना होता है इंगेज और डिसएंगेज करने के लिए, और बेसिकली ये तो इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड होता है। डिसएडवांटेज क्या है, ये भी हाई कॉस्ट होता है क्योंकि वैक्यूम है, प्रेशर डिफरेंस है, तो यहाँ पे भी लीकेज के चांसेज होंगे। अगर कहीं पे भी लीकेज रहेगा तो आपका वैक्यूम क्रिएट होगा नहीं, तो ये आपको ध्यान रखना होता है। जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है that is electromagnetic clutch. अब Electromagnetic clutch क्या होता है, अगेन Electromagnetic clutch में हम जो प्रेशर बिल्ड करते हैं या फिर एक्सियल फोर्स बिल्ड करते हैं वही डिफरेंस होता है। पहले इसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिकल इलेक्ट्रोमैकेनिकल क्लच भी कहते थे, बट अब इसको बेसिकली हम Electromagnetic clutch कहते हैं। होता क्या है, यहाँ पे आपको बाइंडिंग दिख रही होगी, इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल बाइंडिंग। ये बेसिकली बाइंडिंग ओरिएंटेड होती है हमारे फ्लाईव्हील पे, और इस इलेक्ट्रिकल बाइंडिंग के वजह से यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्रिएट होता है। आपने पढ़े होंगे कि अगर इलेक्ट्रॉन स्टेशनरी है तो इलेक्ट्रिक फील्ड करे क्रिएट करेगा, अगर वो मूव भी करने लगा तो वो मैग्नेटिक फील्ड भी क्रिएट करेगा। तो इस तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है, जिसके वजह से यहाँ पे फोर्स डेवलप होता है, और इसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स का हम यूज करते हैं to engage and disengage the clutch plate, या फिर pressure plate to clutch plate and clutch plate to flywheel. तो बेसिकली सारी चीजें सिमिलर होती हैं, बस एक बाइंडिंग का यहाँ पे डिफरेंस होता है जो बेसिकली यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्रिएट करती हैं। तो इसका एडवांटेज क्या होता है, यहाँ पे कोई लिंकेज रिक्वायर्ड नहीं होते हैं। लिंकेज मतलब किसी भी टाइप का लिंकेज, इससे पहले भी आपने देखा था जो हमने दो फ्लूइड वाला यूज किए थे वहां पे भी एक लिंकेज है ही, हम बस जो फोर्स है उसी को सप्लाई कर रहे हैं फ्लूइड से ना, बाकी के लिए तो क्या है लिंकेज है ना, वहां से मैकेनिकल लिंकेज लगा होगा तभी तो स्प्रिंग हमारे प्रेशर प्लेट को एंगेज या डिसएंगेज करेगी। हम तो बस स्प्रिंग को जो प्रेशर सप्लाई कर रहे हैं वही फ्लूइड से कर रहे हैं। तो यहाँ पे उस लिंकेज को हमने हटा दिया है, यहाँ पे लिंकेज की जरूरत है नहीं क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के थ्रू एंगेज डिसएंगेज होती हैं, ईजी इनका ऑपरेशन होता है क्योंकि मैकेनिकल पार्ट्स कम इन्वॉल्व होते हैं, तो यहाँ पे जो वियर टीयर होता है वो भी कम होता है। डिसएडवांटेज क्या है, अगेन इसका कॉस्ट ज़्यादा है, और सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज यही है कि यहाँ पे टेम्परेचर आपको मेंटेन करना पड़ता है। वैसे तो टेम्परेचर जनरेट कम होता है बट नेवरदलेस बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे आप इसको ऑपरेट नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट इन्वॉल्व हैं जिनकी टेम्परेचर बियर करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती नहीं, वो फेल हो जाते हैं।
एप्लीकेशन इसका कहाँ पे आप कर सकते हो, तो ऐसी जो भी व्हीकल जहाँ पे आपको मैकेनिकल लिंकेज नहीं चाहिए, जहाँ पे आपको रिस्पॉन्स टाइम ज़्यादा चाहिए, और बेसिकली इसको आप रिमोट से भी ऑपरेट कर सकते हो। तो जहाँ पे भी आप ऐसी आपको ऐसी रिक्वायरमेंट है कि हम रिमोट से उसको ऑपरेट कर लें, इन बिटवीन कोई लिंकेज नहीं चाहिए, वहाँ पे आप इसको ऑपरेट कर सकते हो। और चूंकि बहुत फ्रैक्शन ऑफ टाइम में इसका रिस्पॉन्स टाइम बहुत अच्छा होता है due to the electrical system, तो जहाँ पे आपको रिस्पॉन्स टाइम कम चाहिए, आप चाहते हो कि जैसे ही हमने कंट्रोल दिया, जैसे हमने सिग्नल सेंड किया, वैसे ही हमारा जो कंपोनेंट है वो फंक्शन परफॉर्म करना चाहिए, तो उन सारे जगह पे आप इसका यूज कर सकते हो। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है ओवर रनिंग क्लच, या फिर इसको फ्री व्हील यूनिट भी कहते हैं। तो इसको आप क्लच से कंफ्यूज मत कर लेना। अब तक हमने जो भी क्लच पढ़े हैं ऑटोमोबाइल के लिए बेसिकली वहां पे वो क्लच बेसिकली इंगेज करता है हमारे ड्राइविंग और ड्रिवन शाफ्ट को। अगर हम ड्राइविंग शाफ्ट कहें तो हमारा क्रैंक शाफ्ट होती है, ड्रिवन शाफ्ट जो गियर बॉक्स से आती है। बट यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है। बेसिकली डिफरेंस क्या है आगे मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगा, तो डायग्राम में आपको समझ में आएगा। और बेसिकली इसका यूज हम वहां पे करते हैं जहां पे हमारे ड्रिवन शाफ्ट की स्पीड ड्राइविंग शाफ्ट से ज्यादा होती है। अब आपको यहीं पे कंफ्यूजन हो जाएगा कि कब ड्रिवन शाफ्ट की स्पीड ड्राइविंग शाफ्ट से ज्यादा होती है। तो कब होती है, बाइस्किल में आपने देखे होंगे, जब आप साइकिल चलाते हो उस टाइम पे आपने देखा होगा कि जब आप साइकिल चला के रुक भी जाते हो, मतलब आपने पावर सप्लाई बंद कर दी, तो एक तरह से आपने इंजन बंद कर दिया व्हीकल का, फिर भी आपकी व्हीकल चल रही है चल रही है मतलब ऊपर एक व्हील होती है, अपर रेस जो होता है उसका घूमता रहता है, जो लोअर रेस होता है वो रुक जाता है। और इसमें एक प्रॉब्लम और भी होती है कि केवल एक यूनिक डायरेक्शन में, मतलब यूनिक डायरेक्शन में ये पावर सप्लाई करते हैं, रिवर्स डायरेक्शन में पावर सप्लाई ये कर नहीं पाते हैं। आगे डायग्राम है, ये डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा बेसिकली कैसे वर्क करते हैं। इस इस व्हीकल की मैं बात कर रहा था, इसी को हम फ्री व्हील यूनिट भी कहते हैं। तो आपने देखा होगा कि जो अंदर का रेस होता है, इनर रेस होता है, जैसे ये वाला रेस है, इसको हम एक हब से कनेक्टेड होता है, ये हमारी शाफ्ट से कनेक्टेड होता है। तो चाहे आप इंजन मान लो या इंजन आप पैर से सप्लाई कर रहे हो तो पैर मान लो, ये व्हीकल में भी यूज किया जाता है बेसिकली। वह भी बताऊंगा मैं उसका एग्जांपल। जैसे डाउन टू व्हील जा रहे हो, जब आप इंजन को बंद कर देते हो फिर भी आपको चलती रहती है, तो एक डायरेक्शन में पावर सप्लाई होता है। अब जैसे कि एक मैंने आर्ग्यू किया था यहाँ पे कि जो ड्राइविंग होती है, जो ड्रिवन होती है, उसकी स्पीड ज़्यादा हो। जैसे कि अगर हम इंजन से सप्लाई कर रहे हैं या पैडल कर रहे हैं, तो इस हेफ्ट से ये कनेक्टेड है, यहाँ पे स्प्रिंग कनेक्टेड है। स्प्रिंग बेसिकली ये मेंटेन करती है कि ये रिवर्स डायरेक्शन में मूव ना करे, रिवर्स डायरेक्शन में मूविंग को लॉक कर देती है। तो ये आगे की ओर मूव कर रहे हैं, ये भी आगे की तरफ मूव कर रहे हैं। अब क्या कर दिया आपने, पावर सप्लाई कट कर दिया, तो ये क्या करेंगे, धीरे धीरे रुक जाएंगे। बट अगेन ये जो ऊपर वाली है उसकी स्पीड तो वही रहेगी। तो कुछ टाइम बाद आपको ऐसा फील होगा कि ये जो आपकी ड्राइविंग शाफ्ट है उससे ज्यादा स्पीड आपके ड्रिवन शाफ्ट की हो जाएगी। तो जब कभी भी ऐसी रिक्वायरमेंट होती है तो यहाँ पे हम फ्री व्हील यूनिट का यूज करते हैं। बेसिकली जब भी आप डाउन टू व्हील जा रहे हो उस टाइम पे इसकी रिक्वायरमेंट होती है, बट बेसिकली इसकी रिक्वायरमेंट तो बाइसिकल में होती है, जो आपकी साइकिल होती है वहां पे इसका यूज किया जाता है।
नेक्स्ट हमारा पॉइंट है इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है। स्मॉल इन साइज होती है, इससे बहुत ज़्यादा आपसे क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, इसमें नॉइस नहीं आएगी। हाई टॉर्क ट्रांसमिशन, मतलब यहाँ पे स्लिपिंग के चांसेस भी कम होते हैं क्योंकि एक ही डायरेक्शन में पावर ट्रांसमिशन होता है, डुअल डायरेक्शन में हो नहीं सकता, तो स्लिप नहीं कर सकता है। जैसे वो मूव करेगा अपने वाले साथी कंपोनेंट को भी मूव करवाएगा। स्मूथ कनेक्शन होता है, ये सारी चीज़ें। एक्सेसिव वियर और टीयर होता है इसका। एप्लीकेशन कहाँ पे करते हो, जो भी हैवी ड्यूटी ड्यूटी व्हीकल्स होती हैं उनमें बेसिकली इसका यूज किया जाता है, जहाँ पे हमको जो हमारी स्पीड है और हमारा जो पावर होता है उसमें हमको डिवीजन करना होता है, चाहे तो एग्रीकल्चरल व्हीकल्स हों जहाँ पे हमको डिफरेंट स्पीड चाहिए होती है, वहाँ पे हम बेसिकली इसका यूज करते हैं। तो आज के लेक्चर पे बेस्ड यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, सिंपल क्वेश्चंस हैं, आप इसका रिप्लाई करना, नीचे यहाँ पे आंसर दिया गया है। तो दिस तो this is the end of this lecture. Thank you so much for watching this. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए all the best, good luck.